तो दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर बबलू। आज मैं आपको बताऊंगा tuberculosis T.B के बारे में। दोस्तों T.B कहीं की भी हो सकती है, छाती की भी T.B हो सकती है, ठीक है, जिसको बोलते हैं pulmonary tuberculosis. पेट की भी T.B हो सकती है, जिस एब्डोमन यानी कि आंतों में T.B हो गई, या फिर बोन में, बोन हड्डियों हड्डियों की भी T.B होती है। तो T.B कहीं की भी हो सकती है, ठीक है दोस्तों। ये बहुत डेंजरस डिजीज़ होती है अगर इसका समय पर इलाज नहीं हो, हो पाया तो, ठीक है, क्योंकि बहुत बहुत ऐसे पर्सन होते हैं कि जिसको इन T.B हो गया। T.B होने के बाद वो क्या करते हैं कि दो महीने उन्होंने दवाई खाई, ठीक है, छः महीने दवाई चलती है, दो महीने दवाई खाई, उनको लगा कि अब मैं ठीक हूँ, मुझे कोई बुखार नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। पर आ, बाद में क्या होता है कि वो दो महीने खाने के बाद छोड़ छोड़ देते हैं। छोड़ने के बाद क्या होता है कि उन्हें दोबारा ही प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि ये bacteria आसानी से नहीं मरता, ठीक है। तो प्रॉपर छः महीने तक दवाई खानी बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है। तो आज मैं इसी के बारे में बताऊंगा tuberculosis. दोस्तों इंडिया में मोस्ट कॉमन जैसे देश हो गया अफ्रीका, इंडिया में बहुत ज़्यादा T.B T.B के पेशेंट मिलते हैं, जिसमें सरकार भी बहुत जागरूकता अभियान चला रही है T.B के बारे में। सरकार भी कहती है कि T.B के, क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में बहुत बेहतर treatment हो जाता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में T.B का, ठीक है। अब T.B हो, होता किससे है दोस्तों? T.B होता है एक bacteria होता है जिसका नाम होता है mycobacterium tuberculosis. ये bacteria होता है, ये कोज करता है T.B को, mycobacterium tuberculosis ये कोज करता है T.B को, ठीक है। अब ये फैलता कैसा है? अब ये फैलता कैसा है, जैसे आ, कोई infected person है, ठीक है, infected person है, अब वो उसने खांसा, छींका या फिर वो बोला, तो बोलने से क्या होता है कि उसके ड्रॉपलेट यानी कि एक ड्रॉपलेट निकलता है जो ट्यूबरकुलर बैसिलाई होती है। तो कोई हेल्दी पर्सन है, अगर उसने इनहेल कर लिया, ठीक है, सांस के द्वारा ले लिया या फिर मुंह मुंह में चला गया और उसने गटक लिया, ठीक है, इससे क्या होता है कि वो सीधा किस में जाता है, लंग्स में, लंग्स में जाके वो उसको भी T.B कर सकता है, ठीक है। ये था इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन। मैं आपको बताऊंगा risk factor के बारे में। risk factor किस किस को ज़्यादा रिस्क होता है T.B होने का, ठीक है। Close contact with positive person, यानी कि जो पॉजिटिव पर्सन है जिसको tuberculosis है, T.B है, उसके ज़्यादा कॉन्टैक्ट में रहने से T.B हो सकता है। दूसरा immunocompromised patient, जो रोगों से लड़ने की क्षमता जिसमें कम होती है, जिसकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, जैसे डायबिटीज़ में या फिर एच I V AIDS में, ठीक है, इन पेशेंट में रो, रोगों से लड़ने की क्षमता कम हो जाती है तो उन पेशेंट में T.B होने के चांस बढ़ जाते हैं। या फिर overcrowded area, ठीक है, overcrowded area जहाँ पर भीड़ भाड़ वाला ज़्यादा इलाका होता है उस जगह पर T.B होने के चांस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। या फिर माल न्यूट्रिशन, जिसमें न्यूट्रिशन की कमी हो। ये थे इसके risk factor. अब जिस पर्सन को T.B हो गया तो उसको क्या क्या दिखेगा, उस पर, पर्सन में क्या क्या लक्षण दिखेंगे, ठीक है, क्या क्या उसको परेशानी होगी, क्या क्या प्रॉब्लम होगी, तो दिखेंगे उसको भूख लगनी बहुत कम हो जाएगी, उसका थकावट बहुत होगी, उसका weight loss हो जाएगा, ठीक है, और उसको रात को सोते समय सलाइवा बहुत आएगा, ठीक है, और low grade fever रहेगा, हल्का हल्का बुखार रहेगा, और टैकीकार्डिया हो जाएगा, उसके दिल की धड़कन बहुत बढ़ जाएंगी और खांसी रहेगी, ठीक है, haemoptysis हो जाएगा, यानी कि उसके मलगम में खून आना स्टार्ट हो जाएगा, ब्रीथलेसनेस, सांस लेने में दिक्कत होगी, प्लू प्लूरी pleuritic pain होगा, छाती में दर्द होगा, या फिर उसको प्लू pleural effusion भी हो सकता है, उसकी छाती में पानी भी भर सकता है। या और मेन चीज़ क्या होती है कि किसी को T.B है ना, तो उसके जो cervical lymph node होते हैं ना, किसी को छाती की T.B है तो उसके cervical lymph node यहाँ पर एनलार्जमेंट हो जाते हैं, cervical lymph node यहाँ पर गांठ गांठ दिखेगी इस जगह पर, अगर किसी को छाती की T.B है, क्योंकि लिम्फ नोड इसमें एनलार्जमेंट हो जाते हैं। लक्षण ये ये दिखे, लक्षण देखने के बाद फिर हम क्या करेंगे, उसका investigation. Investigation में क्या क्या कराते हैं, investigation कराते हैं chest x ray, छाती का छाती का एक्सरे कराते हैं, ठीक है। और कहीं के और कहीं की T.B हुई तो एक्स अल्ट्रासाउंड भी करा सकते हैं, पेट की हुई या फिर स्पाइन की हड्डियों की हुई तो एक्सरे भी करा सकते हैं, ठीक है। और फिर क्या करेंगे, एक टेस्ट होता है स्किन टेस्ट, यानी कि फोर आर्म में हम क्या लगाते हैं, एक सिरिंज लगाते हैं, ये होता है स्किन टेस्ट, जिसको montoux test भी बोलते हैं, ठीक है। और क्या कराते हैं, blood examination. Blood examination में क्या देखेंगे कि उसका जो ESR होगा वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। और AFB कराते हैं, एसिड फास्ट बैसिलाई, यानी कि स्पूटम स्पूटम की जांच भी कराते हैं उसकी, ठीक है, यानी कि मलगम की जांच भी कराते हैं, और bronchoscopy या biopsy भी करा सकते हैं, ठीक है। ये tuberculosis की investigation. अब investigation करने के बाद पे, पेशेंट को अगर T.B निकल गया, ठीक है, तो फिर क्या करेंगे हम, treatment. मेन होता है treatment. Treatment क्यों मेन होता है दोस्तों, क्योंकि बहुत पेशेंटों को नॉलेज नहीं होती, रूरल एरिया में पेशेंट को T.B हुआ, उसने दो महीने दवाई खाई और उसको लगा कि मैं अब ठीक हूँ, ठीक है, ठीक होने ठीक हूँ, वो जबकि दवाई चलती है छः महीने, उसने खाई दो महीने, दो महीने खाने के बाद उसने छोड़ दिया, ठीक, यानी कि treatment छोड़ दिया। फिर क्या होगा, उसको आगे प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाएगी। ये होती है सीरियस कंडीशन, यानी कि MDR, multi drug resistant, ठीक है, जो ड्रग उसकी चल रही है तो वो bacteria उससे resistant हो जाता है, उससे मरता नहीं है फिर, ठीक है दोस्तों। तो ये हो जा, ये पहुंच जाता है सीरियस कंडीशन में। हमेशा कभी भी अगर T.B की दवाई चल रही है तो treatment उसका पूरा लेना चाहिए, पूरा treatment होना चाहिए उसका, ठीक है दोस्तों। कभी भी बीच में दवाई नहीं छोड़नी चाहिए। मेन treatment तो इसका ये है, ठीक है।
अब चार ड्रग चलती हैं उसकी, फर्स्ट लाइन पांच ड्रग चलती हैं। फर्स्ट लाइन कौन कौन सी ड्रग होती हैं? फर्स्ट लाइन होती है isoniazid, rifampicin, pyrazinamide और ethambutol, और एक होती है injectable जिसको streptomycin. ये होती है फर्स्ट लाइन ड्रग। अगर पेशेंट ने ये ड्रग ली, दो महीने खाई और छोड़ दी, तो उसको एमडीआर हो जाएगा। फिर इस इन ड्रगों से उसको असर नहीं होगा, किसको? bacteria को, mycobacterium tuberculosis को। तो इससे क्या होगा, पेशेंट की हालत ख़राब होगी, ठीक है। तो हम क्या करते हैं फिर उसको सेकंड लाइन ड्रग चलाते हैं। ड्रग कौन कौन सी होती है? सेकंड लाइन ड्रग होती है paraminosalicylic acid, ethionamide और cycloserine और third generation of cephalosporin, ciprofloxacin, ofloxacin. और ये होती हैं injectable amikacin और kanamycin. ये जब चलती हैं जब फर्स्ट लाइन ड्रग में जो streptomycin है ना, जो injectable है, अगर उससे bacteria resistant हो चुका है तो हम उसकी जगह क्या चलाते हैं, amikacin और kanamycin. ये तो इसका treatment. Treatment दोस्तों चलता है छः महीने न्यू केसेस में, और प्रेगनेंसी में चलता है नौ महीने। नौ महीने अब जो ड्रग हैं दो महीने चलती हैं, पहले दो महीने चलती हैं चार ड्रग, ठीक है। एक चलती है injectable जैसे streptomycin या kanamycin या amikacin. तो दो महीने कौन कौन सी चलेंगी? Ethambutol, pyrazinamide, strepto ethambutol, pyrazinamide, isoniazid और rifampicin, ठीक है। उसके बाद चार महीने चार महीने चलती हैं दो ड्रग, isoniazid और rifampicin. ये तो है न्यू केसेस में। और प्रेगनेंसी में कौन सी चलती हैं? isoniazid, rifampicin और pyrazinamide. ये चलती हैं दो महीने और फिर सात महीने चलती हैं दो ड्रग, ठीक है। कौन सी? Rifampicin और isoniazid, ठीक है। अगर पेशेंट यानी कि पेशेंट ने बीच में दवाई छोड़ दी, ठीक है, उसने प्रॉपर treatment नहीं लिया, तो उसको एमडीआर हो गया, मल्टी ड्रग resistant, ठीक है। तो उसमें क्या करेंगे हम, उसका सैंपल लेंगे, हम देखेंगे कि किस किस ड्रग से bacteria जो है resistant हो चुका है, तो हम उसको वो ड्रग नहीं देंगे, ठीक है। वो सीरियस कंडीशन होती है दोस्तों। तो हम उसमें क्या चलाते हैं फिर, जिस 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 मेडिसिन से वो bacteria resistant देखेंगे हम, नहीं हो पाया तो हम उसको वो ड्रग देंगे। क्या कितने, दो साल तक चलाते हैं, ठीक है, दो साल तक वो ड्रग चलाते हैं। ये था इसका treatment. मेन चीज़ होता है पेशेंट को अवेयर करना कि वो T B की बीमारी में प्रॉपर treatment ले, बीच में दवाई ना छोड़े। Thank you, keep watching. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।